डॉक्तर आर आर सौरस के द्वारा लिखी गई पुस्तकों के द्वारा लाखों लोग अपनी जीवन में आशीश प्राफ कर रहे है आप भी विजे जीवन का आनन उठा सकते है आज ही इन पुस्तकों के सेट का ओडर कीजिए हमारा पता है ग्रेस आफ गॉड पोस्ट बॉक्स नंबर 2089 हेट पोस्ट ऑफिस कैंटनमेंट वारा नसी 221-002 प्रार्थना निवेदन के लिए संपर्क करे 9-3-89-89-89-00 पर सोंबार से शुक्रवार प्रातह 6 बजे से शाम 6 बजे तक प्रार्थना निवेदन के लिए संपर्क करे फेट्शो इंडिया एट याहू डाट कॉम पर आयो प्रभू इशु के लिए जोरबार तालिया हो जाए प्रियमित्रो हम मौके का फाइदा उठाएं जो परमिश्वर हमें दे रहा है ताकि हम मनंद कर सके उस पर जो इशु हमें सिखा रहा है और फिर तेजिस होकर और आश्वासंद के साथ हम आशिश पर अधिकार कर सकते हैं आज परमिश्वर के बढ़ने का दिन है जब भी हम इशु के नाम में जमा होते हैं वो हमारे साथ होता है और बाइबल कहते के वो वही है तो वो बदलता नहीं है इशु ठकता नहीं है इशू हमसे कभी नाराज नहीं होता है, यदिपी हम पाप में हैं, वो हमारे लिए अफसोस करता है, वो तरस खाता है और हम पर कृपा करता है, वो दया महसूस करता है, क्योंकि हम गलत मिरने ले रहे हैं, जो गलतियों के रास्ते पर चलता है, वो सफल नहीं होंगे, जो शैत मित्र आपको छोड़ देगा जब कुछ बुरा होता है एक अच्छा मित्र साथ में खड़ा होता है और आपको सही रास्ता दिखाता है और आपको सही मौका भी देता है भले ही आप उसे कठिन समय दे रहे हैं क्योंकि आप गलत में हैं और वो जिनके मदद की जा रही है और ज मर्चन के बारे में कुछ नहीं जानते थे और वो प्रभू परमिश्वर के मकसद को मरोड रहे थे जो उसने आग्याओं के रूप में दिया कि हम कुछ चीजे न करे ताकि हम बदले में दूसरी चीजे कर सके एश्यू ने तब समझाया हमें कि अंधे फरिस्यू ने मच्छरो को जानी दिया पर उट को निगल गए उन्होंने कटोरे को उपर से साफ तो कर दिया पर अंदर वो गंदा है और अंदर है जो तातपरे रखता है मेरा मतलब जो तातपरे रखता है हमारा अंदरुनी हमारी आत्मा असल में साफ है नहीं तो हम मेंसे कोई भी जीवन का पानी नहीं पिएगा प्रभु परमेश्वर भी हमारी महिमा प्राप्त नहीं करेगा जरूरी है कि हम अंदर देखे वचन को पहले मुझसे बात करना चाहिए ताकि मैं वो आपको बता सकूँ तब उसे आप से बात करनी चाहिए ताकि आप किसी और को बता सके हमें वर्तमान समय का फाइदा उठाना चाहिए और हमें कभी पीछे नहीं हटना चाहिए चाहिए जो कुछ हमारे साथ हो क्योंकि कुछ लोग है जो खोना चाहते हैं दुर्भाग्यवश्च पर हम जोर देते रहेंगे दिखाने के लिए कि हम दोस्त है जब तक उन्हें पता नहीं चलता कि वो गलत चल रहे थे तो आई आगे चलते हैं और देखते हैं मत्य अध्याय 30 का 36 में क्या लिखा है मैं तुमसे सच कहता हूँ ये सब बाते इस समय के लोगों पर आ पड़ेंगी प्रिये भाईयों दुर्भाग्यवश्च कुछ बाते अपरिहार यह हैं वो बस हो जाती है ऐसी घुस गया और वो वहाँ सिर्फ ऐसे ही नहीं था शैतान से कभी कुछ ग्रेंड ना करे वो लोगों के जीवन में मदद करने के लिए नहीं घुसता वो लोग भी जो जादू टोना के साथ काम करते हैं तंतर और काले जादू के साथ और लगता है जैसे शैतान उनसे खुश मनुष्य पर असल में वो नहीं हैं यह तथ्या कि मनुश्य प्रमिश्वर के सुरूप और समानता में बनाये गए शैतान में गुसे की भावना उत्पत करता है और वो मनुष्यों को नष्ट करना चाहता है तो जब यह बाते होती हैं हमें प्रात्ना करना है कि हम बच जाए ताकि दूसरे लोग बचाएं जाए और ताकि लोग जागे पर दुर्भागिवश हमेशा एक यहुदा इसकुरियती होगा, हमेशा एक यहजबेल होगी, हमेशा एक हनन्या और सफीरा होगे, हमेशा एक अकान होगा, लोग जो शैतान द्वारा भ्रहमित होगे और उनके बारे में चिंता नहीं करूंगा, बेशक हम अफसोस करते हैं, जब कोई पुरुष भ्रहमित हो जाता है, या एक महिला भ्रहमित हो जाती है, वो रास्ते से भटक जाते हैं, हम कभी-कभी दुखित होंगे, पर अगर हम दूसरी तरफ इन लोगों को परमिश्वर का वच करने से ठक जाते हैं, मानवी है कि हम थोड़े सुस्थ हो जाते हैं, पर हमारे पास एक लक्ष है, जो हमें इशू को देखना चाहिए, और हर दिन अपने आपको नविनिकरन करना चाहिए, ठीक, ऐसे ही जैवंत प्रभु परमेश्वर को खुश करते हैं, और इसलिए वो ज सांतवना का परमेश्वर है, और हमारी पीडा में हमें सांतवना देता है, आपके जीवन में क्या गलत बाते हो रही है, बताइए, शैतान आपको कहां परिशानी दे रहा है, क्या ये आपका शारेरिक स्वास्थ है, या मानसिक स्वास्थ है, पारिवारिक स्वास्थ है, भ सर उसी जगह पर या पिछले वाले के करीब ताकि आप ध्यान न दे और कहे मुझे समझ नहीं आता परमेश्वर ने मेरी आशिश वापस ले ली है उसने उत्तम काम नहीं किया है परमेश्वर के काम सरासर पूर्णता है और वो हमें शैतान का विरोध करने के लिए योग्य कर और शैतान भाग जाएगा यही हमारा मिशन है यह भार हमें सौपा गया है जो भी शैतान कहता है उसे ग्रहन ना करे क्या आप विपत्ति से गुजर रहे हैं परमेश्वर के वचन को पकड़े रहे परमेश्वर सारी कृपाओं का पिता है और प्रभू सारे सांत्वना का प जैसी सांत्वना मैंने पाई है तो यह एक उपहार है जो प्रभू परमेश्वर हमें देता है एक बार आपने सांत्वना पाई कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर वो आपके सिर का मुकुठ था या आपके पैर के नाखून जब आप परमेश्वर के आशिश पाते हैं आप कह सकते हैं अब मेरे पास परमिश्वर की सांत्वना है आपके नाखुन चंगे हो गए पर आपका रिदय भी चंगा हो सकता है आपका रिदय के अंदर उसकी सांत्वना आपके आर्थिक जीवन में कारिय कर सकती है या आपके भावुक जीवन में परमिश्वर चाहता है कि हम आत्मा दे और प्राण में पूरी तरह से निपुण हो और अगर हम ऐसा करते हैं तो हम दर्यादिली से आशिशित होंगे भरपूरी से आमीन। अब हम यर्मया सत्रा पढ़ेंगे लगातारा चोथे प्रोग्राम में यहां यर्मया के किताब सत्रा में हमने अध्यन करना शुरू किया था कैसे पाप में काम दुखी हैं और भारी भी हैं और हम पर बहुत पीड़ा का कारण होता है। परमेश्वर यह कह रहा था यहुदा का पाप लोहे की टांकी और हीरे की नोक से लिखा हुआ है। वो उनके रिदे रुपी पटिया और उनकी वेदियों के सिंगों पर भी खुदा हुआ है। पटिया और सिंगों पर। यह काफी गंभीर है। वो जो पाप में है या वो जो परिक्षा में चल रहा है और पाप करेगा और अनंद पाप करेगा उन्हें ये वचन जाननी की आवश्चक्ता है वो असल में उकसा रहे हैं वो खुल रहे हैं ताकि उनके पाप में काम लोहे की टांकी से लिखे गए हैं हीरे की नोग से जो बह पहरे रूप से खुदा हुआ है, मैं पराजित हूँ, मैं योगिन नहीं हूँ, अनंतकाल की यातना के मुल्जिम और दूसरे विशेशन जिसे बेवकूफ और वगरे ये अदला बदली कर रहे हैं, अनंत और पूर्ण आनन को एक जुनून के लिए जो कुछ नहीं बस बहुत शर्म का कारण होगा यहां और जो उन्हें पीडित करेगा, या एक बैमान काम के लिए, या दूसरी बुरी बातों के लिए, इसलिए ये खुदाई कभी मिटाई नहीं जाएगी, वो कभी मिटाई नहीं जाएगी, क्या कोई मिश्रन या कोई प्लास्टर नहीं है जो उसे ठेस पहुचाई और उनसे मेल मिलाब करता, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करते, वो खुदाई वहाँ गढ़ी रहेगी, हमेशा के लिए पापी के जीवन में, और उनके जीवन रुपी पटिया में भी, और पापियों के वेदियों के सिंगों पर भी, परमिश्वर ने हमार परमिश्वर उनके विश्वास योगिता में महिमा महित होता है, जब कोई पवित्र होता है, उसके पवित्रता में जब वो इमानदार होते हैं, इमानदारी के वेदी पर, पर पाप ये सब बाते खराब कर देता है, अगले पद में जो हमने देखा है, पर मैं फिर पढ़ इससे पहले हम एक नया विशे पढ़े। राज्य खरीदने का और चर्च बनाने का ठीक वैसा जैसे उसे बनना चाहिए और मैं मंदिर को चर्च में दूँगा, मैं प्रायोजक बनूँगा और मैं अच्छी चीज़े करूँगा, मैं जरूरत मन्नू की मदद करूँगा और लड़कों आप देखो वो याद करते, वो लड़कों को भी स्मरन रहती हैं, उनकी भली अभिलाशाएं और लकडियां जो प्रभु ने सुन्दर्ता से बनाएं, उनकी लकडि की देवियां हरे पेडों के पास और उचे टीलों के उपर, वो याद करते हैं पर उनके पास अब नहीं है, क्योंकि पाप सब कुछ नश् करता है, पद नमर तीन में उनके विशे में जो गिर जाते हैं, हे मेरे परवत, तू जो मैदान में है, ये बहुत गंभीर है, इस तरह परमिश्वर मुझे और आपको देखता है, अवसरों के मैदान में परमिश्वर ने मुझे और आपको एक परवत के रूप में स्थाप पीटर तुम एक परवज जैसे होगे, मार्था तुम मेरी परवत होगी, पर तुम अब नहीं हूँ, और अब परमिश्वर कहता है, तेरी संपत्ती, जो परमिश्वर के वचन में महान है, तेरे सारे भंडार, जो तुने विश्वास के कारण रखे हैं, मैं लुट जाने दू जो तेरे देश में पाए जाते हैं, सब कुछ जो हमारा है, जैसे दाउद ने कहा, सब कुछ जो मुझ में हैं, सब कुछ, एक बाल भी, उसके सबसे चोटी कोशिका, आत्मा का वो चोटा भाग, आत्मा का सबसे चोटा भाग, असल में बिलकुल चोटा सा भाग, उससे सारे देश और अगर आप अपने आत्मा को भागों में बाटते हैं, तो उसमें से शैतान को एक भी न दे, सब कुछ परमेश्वर को दे, सारी अच्छी चीजे उसे दे, आप अपने दिल में घ्रेना नहीं रख सकते, कोई मनमुटाव नहीं, नाराज़गी न रखे या परमेश्वर के पुरुष और महिला बनें, क्योंकि अगर ये आपके किसी भी सीमा पर है, पाप आप पर भारी पड़ जाएगा, ये ऐसा है जैसे कि एक देश दूसरे देश पर आकरमन करना चाहता है, वो आपके देश के एक छोटे भाग पर आकरमन करता है, और फिर वहा पुरुष के कारण अपने उस भाग का अधिकारी न रहने पाएगा, जो मैंने तुझे दिया है, परमेश्वर ने सब मनुष्यों को एक भाग दिया है, जब उसने आदम को बनाया, उसने कहा, आदम तुम आकाश के पक्षियों पर अधिकार रखो, बीज बुने वाले के पुरुष के पास शैतानों के उपर अधिकार था कि उन्हें संसार में आने से और हमारी जिंदगी में आने से रोके, इस संसार में एक भी बुरी बात नहीं होती, अगर आदम ने इस वचन पर ध्यान दिया होता, क्योंकि जब शैतान ने हवा को प्रलोभित किया, उसे भर परमाया और उसने वो फल खाया और उसने देखा और उसने कहा क्या हुआ, उसने कहना चाहिए था, मैं परमेश्वर से प्रातना करूँगी, वो आपके बारे में कुछ करेगा, पर मैं दखल नहीं दूँगी, मैं इसका भाग नहीं होँगा, परमेश्वर इस त्री ने पा इश्व ने कहा मैं तुम्हें अधिकार देता हूं शैतान की सारी ताक्तों पर। क्यों एक प्रोलोबन आपके रिदय पर विजय होगा। चाहे जो भी प्रोलोबन हो ये सिर्फ शरीर के अबलाशाएं नहीं है मित्रो। ऐसा हो सकता है कि परमेश्वर का पुरुष बैमान है। जब वो व्यापार कर रहा है सही दाम लगाने के बजाए वो दोगुना दाम लगाता है। वो चोरी कर रहा है। हमारी सफलता परमेश्वर से आनी चाहिए बैमानी से नहीं। मैं याद करता हूँ जब मैं बच्चा था मैं जानता था कि तराजू है जिसके उपर एक बरतन है। जिस पर लोग चीजे तोलते थे दुकानदार तोलता था। दुकानदार खुद दो किलो चावल तोलता था ग्रहा के लिए एक थैली में मेरे माता पिता मुझे सिखाते थे ये देखने के लिए कि अगर दूसरे तराजू में सिख्का है क्योंकि सिख्के के वजन के अनुसार वो पूरे वजन से करिब 200 ग्राम तक चूरी कर सकता मैं हमेशा तराजू को देखता था अब ये दुकानदार बैमान क्यों है क्यों दुकानदार जो आलू बेचता है वो थैली के नीचे सड़े आलू रखता है आप सुपरमार्केट में एक थैली भर संत्रे ले और उसमें से तो या तीन सड़े होंगे उन्होंने उन्हें क्य ये विक्ति कैसे गुस्ता था? मैंने पुछा क्यों? और उसने कहा क्योंकि वो मेरी पत्नी को छेड़ेगा। वो एक बुजर्ग पुरुष था, मेरी हाल ही में शारी हुई थी और उसने मुझसे वो कहा, पुरुष बैमान होते हैं, अपने मितर अपने घर के बाहर रखो, उन्हें जानने भी ना दो कि तुम कहा रहते हो, वो ऐसा कहा रहा था क्योंकि वो उससे गुजरा था, या उसने पुरुष दुष्ट हो सकते हैं, आप मुस्कराते हैं, और लोग गलत अर्थ निकालते हैं, और बुरे इरादे रखते हैं, वो ये नहीं देखते कि आप प्रभु की नजर में शुद हैं, ये सिर्फ पुरुषों की तरफ से महिलाओं के लिए नहीं हैं, पर ये दूसरी कभी ये एक अभिनंदन या प्रशंसा होती है, पर इसके पीछे कुछ होता है, और व्यापार जगत में लोग मित्रवत लगते हैं, आपको बसके नीचे धक्का देने के लिए उचे दाम चुकाया जाना चाहिए, आप किसी को परिशान नहीं कर सकते, क्योंकि वो आपको सम को रास्ता देते हैं, ये प्रभु के वचन में हैं, वो असल में चोड़ रहे हैं, वो जो परमेश्वर ने उनके लिए रखा है, परमेश्वर ने आदम को दिया, आदम ने फल खाया, हवा ने फल खाया और उसने भी खाया, वो अनाज्याकारी था, ये वंचित था, वो व भूल जाएए, क्योंकि मैं इससे डरता हूँ, मैं प्रभु के वचन का इस्तमाल करने वाला होना चाहूँगा, मैं वचन को पकड़े रहता हूँ, अगर आप परमेश्वर के वचन का अभ्यास करते हैं, आप देखेंगे कि परमेश्वर आपको पूरी पहुंच देगा, खोजूँगा, क्योंकि मुझे वो चाहिए, अगर मुझे नहीं चाहिए होती, तो वो मुझे नहीं देता, ठीक ऐसा, जैसे आपके साथ होता है, पर आप कहते हैं, आपके पास कुछ नहीं है, मैं एक बेसाहरे घर में पैदा हुआ, हमारे पास कुछ नहीं था, हम इतने ग अगर मैं एक अमीर परिवार में पैदा होता, तो वो मुझे और भी बहुत कुछ देता, अपनी महिमा के लिए इसलिए नहीं कि मैं घमंडी महसूस करूँगा, दूसरों को देखो और मुस्कुराओ, जैसे कि आप उनसे अच्छे हैं, क्या आप इनने जानते हैं, नहीं, ह प्रभु हमें हर एक के प्रति सर्वश्रेष्ट करना चाहिए, और हमारा सबसे उत्तम भाग इशू की विरासत है प्रभु के वचन में, पर अगर आप पाप करते हैं, आप वंचित हो जाते हैं, और परमेश्वर नहीं चाहता कि आप वंचित हो, अपने सिर जुकाईए औ पराके बन करें, परमेश्वर हम अपना भाग नहीं चोड़ सकते, क्योंकि उसमें चंगाई है, उसमें सम्रिधी है, उसमें उपलब्धी है, उसमें ओ परमेश्वर वो है जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते थे, परमेश्वर, प्रभु हमारे पाप हमें वंचित करते हैं, हम मैं से किसी को पाप में गिरने ना दे मैं शामिल हूँ परमिश्वर मैं एक अद्वीप नहीं हूँ मैं ठीक दूसरी जैसा ही हूँ घमन मेरे रिदे में कभी प्रवेश करने न पाए कभी दुख प्रवेश न करने पाए पिता क्योंकि मैं पीछे हड जाता हूँ जब मैं दुखी होता मैं तेरे वचन को नकार रहा हूँ जो कहता आनंद और प्रसनता से चिलाओ जैजेकार करो और उनके लिए मगन रहो जो मेरे धार्मिक मकसद को मानते हैं ओ परमेश्वर जब कोई आपके वचन को नकारता है वो दुख के चंगुल में गर जाते हैं रभू परमेश्वर मैं हम सब के लिए प्रातना कर रहा हूँ अभी खड़े हो जाए जो अभी प्रातना कर रहे हैं उनके धांचे धन्यवादी होंगे परमेश्वर उनके शरीर धन्यवादी होंगे उनके आत्मा धन्यवादी होगी पिता उनके रिदय धन्यवादी होंगे क्योंकि एक आनंद मैं रिदय एक शरीर का स्वास्थ है रिदय के मान स्पेशी का स्वास्थ है परमेश्वर तु अभी आत्मा से भेंट कर प्रभू हमारे रिदैरुपी पटियों पर हमारे पाप लोहे की टांकी से लिखे गए थे हिरे की नोक से पर अब तेरा लहू हमें शुत कर रहा है हम अंगिकार कर रहे हैं और अगर हमें किसी से ख्षमा मांगनी है और आमीन ओ परमेश्वर के महिमा आमीन भायो हमारा परमेश्वर महान है आईए देखते हैं आज का रियल लाइव ड्रामा सेग्मेंट मैं पास साल से शादी शुदा थी जब मैं गर्भवती हुई और डॉक्टर ने कुछ टेस्ट लिखे जो मैंने किये लेकिन छे हफ़ते और दो दिन बाद गर्भवती की शिकार हुई मैं मैं काफी सहम गई थी फिर मैंने सोचा कि मैं अभी जवान हूँ और ये मेरा पहला था तब 2007 में मैं फिर से गर्भवती हुई डॉक्टर ने मुझे समाचार दिये बच्चे का रदय कमजोर है वो मुश्किल से महसूस कर सकती थी एक बार फिर मेरी गर्भवस्ता बाधी थुई मैं परेशान और दुखी थी और मैंने सोचा कि प्रभू क्यूं सबके पास बच्चे हैं और मैं अपना बच्चा नहीं पास सकती फरवरी 2008 में मैंने पाया कि मैं फिर गर्भवती हूँ और मैं करीब एक महिने से गर्भवती थी पर वो बच्चा मेरे गर्भ में एक महिने पहले मर चुका था वो काफी देर से रो रही थी, मेरी समझ में ने आया मैं क्या करूँ, मैं बहुत तूट गया था। तो उस समय मैं पहुच गई कहने के लिए, मैं एकदम हताश हो गई, मुझे मनोवेग्यानिक उपचार से गुजरना पड़ा, मुझे काम से छुटी लेनी पड़ी, पर मैं पहले इससे टीवी पर फेश्यो देखती थी, हम उसे बार-बार देखने लगे, हर दिन और मैं प्रा मार्तना में द्रड़ बने रहने के बारे में, और द्रड़ता रखने और परमीश्वर के प्रती आग्याकारी रहने के बारे में, मारिया जैनेते ने प्रभू के वचन के बारे में सीखना शुरू किया, और वो मा बनने के सपने के प्रती सासी रही, मैं हमेशा डॉक्टर स पास गई और टेस्ट किया और तब उन्होंने मुझसे कहा तुम एक बेटा चाहती हो। मैंने कहा हां और उन्होंने कहा पर सारे बच्चे जो तुमने खोए वो लड़के थे और फिर उन्होंने समझाया क्योंकि नर्गून सुत्रम महिला के द्वारा प्रदान होते हैं और त महां वापस कभी नहीं गई मई 2009 में पास्टर ने मददे के दिन उन्हों समझायाओं के लिए प्रार्तना की जुमा बनना चाहती थी तब मैं घर पहुची और मैं घर साफ कर रही थी मैं रेडियो सुन रही थी फेश प्रोग्राम पास्टर जैमी सारी माताओं के लिए प् वो बच्चा चलता और फैलता हुआ दिखा और मैंने कहा डॉक्टर बच्चा यहां उत्ता में और अच्छे से बना हुआ है मैं चार महीने और दो हफ़ते की गर्भवती थी मैंने दूसरा अल्टर साउन बाइस हफ़ते बात करवाया और जब डॉक्टर ने कहा कि वो एक लड़का है मैं प्रभु को धन्यवाद दे रही थी मैं रोने लगी वो एक सामानिय गर्भवस्ता थी एक शांत गर्भवस्ता इम्मानुवल परमेश्वर की आशिश है वो कहता है कि उसका परिवारी शुका है वो चार साल का है आज वो पांच महीने की गर्भवती है और यह उसका दूसरा बच्चा है जो की लड़का है और मेरा एक और बेटा होगा यह जैसे हमेश्वर कहता है वो परमेश्वर की ओर से उपहार है छुटे बीज जो परमेश्वन ने मुझे दिये सिरफ परमेश्वर ही ऐसी चीज़ें कर सकता है वो आपके जीवन की कहानी प्रभू सारी सांत्वना का परमेश्वर है। दुर्भागवश ऐसे काफी हैं, मैं नहीं जानता वो ऐसा कैसे करते हैं, क्योंकि प्रोलोभन आता है और प्रोलोभन के साथ वो महसूस करते हैं कि कुछ गलत है, वो प्राप्ति नहीं कर सकते, वो परमेश्वर के हैं, पर जब वो उसमें गिर जाते हैं और जब वो करते हैं पर कुछ लोग हैं जो गिरते हैं और तब वो पाप में आनंद लेते हैं और परमिश्वर के रास्तों पर कभी वापस नहीं आते पर बुद्धिमानियां के वापस आएं बुद्धिमानी है कि पस्चात्ताप करे याद रखे कि आप कहां से गिरे हैं और पस्चात्ताप करे नहीं तो परमिश्वर आपके पास आएगा और आपका दीवट हटा देगा और आप उसे वंचित हो जाएगे प्रभू हमसे कहा रहा है दूसरा सवाल आजगा बेहन आपने एक सुन्दर विशे का वरणन किया है मैं ऐसे बुद्धिमत्ता पूर्ण प्रशन पसंद करता हूँ जो पतरकार बुद्धिमान व्यक्तियों तक पहुंचता है उसे पुरसकार जीतना चाहिए मैं गंभीर हूँ हम देखें मत्ती 19-20 में कभी-कभी कुछ प्रशनों होते हैं जो छुटकुले जैसे लगते हैं ठीक है न आएए चलते हैं नितिवचन्न 19-20 पर सला को सुन ले अगर परमिश्वर के निर्देश है उस पर कान लगाए और ध्यान दे और शिक्षा को ग्रहेंड कर जब परमिश्वर शिक्षा देता है कहे धन्यवाद प्रभू आपनो मुझे वाकर में एक महान आशिश दिये चिताय जाने पर नो रहे ओ परमिश्वर वो महिला मेरी जिन्दगी है या वो आदमी मेरी जिन्दगी है आप अचमभित होंगे यह जानकर कि तू अनन्दकाल में बुद्धिमान ठहरे कई लोग बुद्धिमान नहीं है सलहा कुमाने और शिक्षा प्राप्त करे और अनन्दकाल के दिनों में आप पूर्ण संतुलित होंगे आप बुद्धिमान विक्ती होंगे और परमिश्वर आपको आगे की शिक्षा देगा ये परमिश्वर ने कहा है मैं खुद नहीं कह रहा हूँ अब मैं उनके लिए प्रातना करूँगा जो घर पर है और फिर हम यहां साथ में प्रातना करेंगे परमिश्वर आज दिन है चंगाई का आश्रकम का चुटकारे का समस्याओं के समाधान का ये उपवास की सभा है परमेश्वर हम एक उपवास में जा रहे हैं पर घर में लोग इसके बारे में नहीं जानते या अस्पताल में और वो हमें देख रहे हैं और उन्हें एक आशीष चाहिए प्रभू क्योंकि हम तेरी उपस्थिती में हैं मैं और ये लोग उन्हें आशिशित करने जा रहे हैं जो सहायता के जरूरत में हैं और हम यहां अभी शैतान के सामर्थ को संबोधित करेंगे जो कुछ तेरा है लेकर चले जा और कभी लोटकर वापस मत आना प्रभु ईशुमसी के महान नाम में सभी मेरा नाम पास्टर प्रिंस है मैं यूपी वारनसी से हूँ मेरे शरीर में एक शारिरिक दुलबलता थी लेकिन उसी दोरान मैं फेट शो कारिकरम देख रहा था उस समय जब डॉक्टर सौरस ने ये बात बताई कि मनुष्ट को शारिरिक चंगाई से अधिक आत्मिक चंगा जो है उस से ही शारिरिक चंगाई जुलिवी होती है और उसके बाद उन्होंने परातना के लिए एक आहवान किया और उनके साथ साथ मैंने भी परातना करी घुटनों पे होके और वो शारिरिक दुलबलता जो मेरे शरीर में थी वो उसी समय दूर हो गई मैं परमेश्वर का प्रभु यश्व मसी का धन्यवाद करता हूँ कि उसने मेरे शारिरिक दुलबलता को दूर किया और मुझे चंगाई दी और मैं डॉक्टर सौरस की शिक्षाओं से प्रभावित हूँ क्योंकि उनकी शिक्षा पॉइंट टू पॉइंट होती है और उनक कि उनकी शिक्षा पॉइंट है